तो आज हम करेंगे chapter number six squares and square roots maths class eight Monica Kapoor Ratna Sagar. So exercise six A है स्टार्ट करते हैं। Question number first question number first में बोला गया by using prime factorization check if the following numbers are perfect squares देखिए जी, हमें इसमें क्वेश्चन नंबर वन में हमें सिक्स पार्ट्स दिए हुए हैं, ठीक है जी। तो हमें क्या यूज़ करना है? सबसे पहले हमें यूज़ करना है, देखिए प्राइम फैक्टराइजेशन ठीक है जी, हमें ये यूज़ करना है प्राइम फैक्टराइजेशन और हमें क्या पता लगाना है? हमें पता लगाना है कि ये हमारा जो दिया हुआ है परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं है, ठीक है जी। देखिए कैसे पता लगाते हैं। जैसे इसका फर्स्ट पार्ट है one nine three six, one nine three six, ये एक नंबर है ना। तो जब भी आपको प्राइम फैक्टराइजेशन निकालना होता है, जिसको आता है अच्छी बात है, जिसको नहीं आता वो सीख ले। देखिए आप लिखेंगे वन नाइन थ्री सिक्स और ऐसे एक बॉक्स बनाएंगे। अब क्या करेंगे, देखिए सबको डिवाइड करना तो आता होगा, मैं मानता हूँ कि हर बच्चे को जो एट क्लास में है डिवाइड तो कम से कम आता होगा, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल अगर मुझे इसको डिवाइड करना होता तो डिवाइड हम कैसे करते हैं, मान लो ऐसे हम डिवाइड करते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमें एक नंबर दिया होता है, तो फॉर एग्जांपल जैसे मान लो मुझे यहाँ पे नंबर दिया है टू, है ना, मुझे इसको टू से डिवाइड करना है, तो मैं क्या करता, मैं कहता टू नाइन ज़ा एटीन, वन बचता, फिर मैं ऐसे थ्री को नीचे उतारता, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व में ऐसे करता, फिर वन बचता, फिर मैं यहाँ से सिक्स को नीचे उतारता, टू एट ज़ा सिक्सटीन हो जाता। अभी हो गया ज़ीरो, ज़ीरो तक आ गया, मतलब टू से मैं ख़त्म कर दिया। ऐसे हम डिवाइड करते हैं ना, तो इसमें क्या करते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन में हम डिवाइड ही करते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होता है डिवाइड में आपको नंबर दिया होता है कि टू से डिवाइड करो या थ्री से डिवाइड करो या फाइव से डिवाइड करो, यहाँ पे नंबर नहीं दिया होता। प्राइम फैक्टराइजेशन में नंबर नहीं दिया होता, आपको नंबर खुद ढूंढना होता है कि मैं इसको किससे डिवाइड करूँ, और आपको ऐसा नंबर ढूंढना होता है जिससे डिवाइड हो जाए, मतलब पूरा पूरा डिवाइड होना चाहिए। जैसे टू से पूरा पूरा डिवाइड हो गया, ज़ीरो आ गया। आप इसको किसी भी ऐसे नंबर से डिवाइड नहीं कर सकते जिससे डिवाइड ही ना हो, डिवाइड ही ना हो इन द सेंस कि पॉइंट में आंसर आए, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल जैसे ट्वेंटी फाइव है तो ट्वेंटी फाइव को मैं टू से डिवाइड नहीं कर सकता, है ना। अगर मैं टू से डिवाइड करूँगा तो क्या आंसर आएगा, देखो टू वन ज़ा टू ज़ीरो फाइव बच जाएगा, फिर मुझे पॉइंट लेके ज़ीरो लेना पड़ेगा, सॉरी फिर अभी तो फाइव आ गया, फिर मैं लिखूँगा टू टू ज़ा फोर, फिर वन बचेगा, फिर पॉइंट लेके मुझे ज़ीरो लेना पड़ेगा, फिर टू फाइव ज़ा टेन, है ना, फिर ज़ीरो आएगा। तो मुझे पॉइंट लगाना पड़ गया। तो इसमें मुझे इस तरीके से सॉल्व करना है कि मुझे पॉइंट लगाने की ज़रूरत ही ना पड़े, मुझे एक ऐसा नंबर तलाश करना होगा जिससे मैं ईजिली इसको डिवाइड कर सकूँ, ठीक है जी। समझ में आया? अब देखिए जैसे मैंने टू से कैसे डिवाइड किया था, जैसे फॉर एग्जांपल वन नाइन थ्री सिक्स था, है ना। तो यहाँ पे मुझे अपनी तरफ से एक नंबर चूज़ करना है, तो मैं नंबर चूज़ करूँगा टू। टू क्यों? मुझे एक ऐसा नंबर चूज़ करना है जिससे पूरा का पूरा डिवाइड हो जाए, और मुझे मालूम है कि पूरा का पूरा नंबर टू से डिवाइड हो जाएगा। क्यों? देखिए, अगर कोई भी नंबर है, जैसे वन नाइन थ्री सिक्स एक नंबर है, उसके आखिरी में अगर ज़ीरो है या टू है या फोर या सिक्स या एट, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच नंबर आप याद कर लीजिए। कोई भी नंबर हो, कितना भी बड़ा हो, उसके आखिरी में अगर ज़ीरो है, टू है, फोर है, सिक्स है, एट है, तो वो नंबर हमारा टू से कम्प्लीटली डिवाइड होगा, पूरा का पूरा टू से हमारा डिवाइड होगा, कितना भी बड़ा नंबर हो। बस आपको एंड में देखना है। देखो इस नंबर के एंड में क्या है, सिक्स, सिक्स, तो टू से डिवाइड होगा, इसलिए मैंने यहाँ पे टू अपनी तरफ से ले लिया। अब देखिए हम क्या करेंगे, ठीक है, अब ध्यान देना ज़रा। अब मैं यहाँ पे कैसे करता हूँ, मैं कहता हूँ टू नाइन ज़ा एटीन, वन बच गया, वो यहाँ पे कीजिए, टू नाइन ज़ा टू नाइन ज़ा एटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, तो वन बच गया। अगला नंबर क्या है, थ्री, तो कितना हो गया, थर्टीन। देखो यहाँ से मैं, यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं थ्री उतारूंगा, देखिए सेम सेम हो गया ना। अब देखिए टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर वन बच जाएगा, है ना। अब मैं, अब मैं क्या करूँगा यहाँ पे, अब मैं लिखूंगा यहाँ पे टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पे थर्टीन था, तो वन बच गया, तो वन जब बचा और अगला नंबर क्या है, सिक्स, तो बच गया सिक्सटीन। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या करूँगा, सिक्स उतारूंगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन, जीरो आ गया। यहाँ पे लिखूंगा टू, यहाँ पे देखिए सिक्सटीन था ना, टू एट ज़ा सिक्सटीन, सेम आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जैसे मेरा डिवाइड ख़त्म हो गया, ठीक है, तो फॉर एग्जांपल मैं क्या करूँगा, अब मेरे यहाँ पे टू से डिवाइड ख़त्म हो गया, अब फिर से, अब मेरा, फिर से, अब मेरा नया नंबर क्या है, nine six eight, nine six eight, अब मेरा नया नंबर है। अब मुझे फिर से फॉर एग्जांपल इसको डिवाइड करना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने देखा आखिरी में एट है, तो अगर आखिरी में ज़ीरो हो, टू हो, फोर हो, सिक्स हो, zero two four six eight, अगर आखिरी में ऐसे नंबर हो, इनमें से कोई भी डिजिट हो आखिरी में, ठीक है, नंबर के आखिरी में कोई भी ऐसी डिजिट हो, टू हो, फोर हो, सिक्स हो, एट हो, जीरो, तो टू से डिवाइड होगा। तो मुझे पता चलेगा कि पूरा पूरा टू से डिवाइड होगा। तो मैंने दोबारा से यहाँ पे टू लिख दिया। अब दोबारा से टू से डिवाइड करेंगे। अब देखिए टू फोर ज़ा एट, वन बच गया। अब यहाँ पे देखिए टू नाइन है तो टू फोर ज़ा एट, ठीक है, वन बच गया। तो जब वन बच गया, अगला नंबर क्या है, सिक्स, तो बन गया सिक्सटीन। सो टू एट ज़ा सिक्सटीन, ठीक है, अभी फोर एट है, है ना। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कैसे करता, यहाँ पे मैं सिक्स उतारता, टू एट ज़ा सिक्सटीन, अब मैं क्या करता, अब मैं एट उतारता, फिर मैं करता टू फोर ज़ा एट, तो ज़ीरो आ जाता ये। तो टू एट ज़ा सिक्सटीन हो गया, अब एट बचा, टू फोर ज़ा एट, देखो टू फोर ज़ा एट, वन बचा, तो वन सिक्स के साथ मिलके हो गया सिक्सटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, जैसे मैं ऐसे जा रहा हूँ, टू एट ज़ा सिक्सटीन, ठीक है। अब देखिए एट है, टू फोर ज़ा एट, देखो ऐसे टू फोर ज़ा एट, ठीक है, ऐसे टू एट ज़ा सिक्सटीन, मैं हमेशा ऐसे चल रहा हूँ, ठीक है ना। चलिए ये हो गया।
अब देखिए इसको रब कर दीजिए, ज़ीरो आ गया, अब रब कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए अब ये फोर एट फोर है ना, ये दोबारा से मेरा एक नया नंबर बन गया फोर एट फोर। मान लीजिए मुझे इसको टू से डिवाइड करना है, अब मैं इसको किससे डिवाइड करूँगा, टू से। टू से क्यों करा, क्योंकि आखिरी में फोर है। ये जो नंबर मैं पिक कर रहा हूँ कि मैं इस बार टू से करूँगा, इस बार थ्री से करूँगा, इस बार फोर से करूँगा, अभी तो मैं टू से ही कर रहा हूँ लेकिन आगे मैं करूँगा फॉर एग्जांपल थ्री से, फोर से, फाइव से, जिससे भी। तो ये नंबर मैं खुद से अपनी तरफ से पिक कर रहा हूँ। क्यों पिक कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे ये देख के समझ में आ रहा है कि पूरा का पूरा टू से डिवाइड हो जाएगा। सो देखिए टू फोर, सॉरी देखिए <clears throat> टू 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 ज़ा फोर, टू टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, इसको डिवाइड करिए, ऐसे ही आता ना, टू टू ज़ा फोर आता, फिर ज़ीरो आता, फिर आप एट उतारते, फिर टू फोर ज़ा एट, फिर ज़ीरो आता, फिर आप फोर उतारते, फिर टू टू ज़ा फोर, फिर ज़ीरो आता है ना, तो टू फोर टू हो गया। अब मुझे क्या, मैं क्या करता, अब मैं टू फोर टू को मुझे डिवाइड करना है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल टू फोर टू यहाँ पे है, अब मैं इसको दोबारा टू से डिवाइड कर रहा हूँ क्योंकि आखिरी में टू है तो टू से डिवाइड कर रहा हूँ। अब देखिए टू वन टू वन ज़ा टू, यहाँ पे भी देख लीजिए टू वन ज़ा टू, ज़ीरो आ गया, मैंने क्या उतारा फोर, यहाँ पे क्या आ गया फोर, यहाँ पे उतारते हैं, यहाँ पे ऑटोमेटिकली हम एक इसके बाद इस पर शिफ्ट हो जाते हैं। अगर कोई कैरी नहीं बचा तो ऑटोमेटिकली जैसे फोर है तो फोर ही लेंगे, कुछ अगर कैरी कैरी जाता है यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे थ्री होता तो टू वन ज़ा टू, वन कैरी जाता तो वन फोर के साथ मिलके फोर्टीन हो जाता, यहाँ पे उतारता तो मान लीजिए यहाँ पे थ्री होता, यहाँ पे टू, तो यहाँ पे वन बचता, फिर फोर उतारने के बाद फोर्टीन बन जाता। मतलब सेम चीज़ है, बट हम इसको ऐसे ना करके ऐसे कर रहे हैं, ठीक है। और बार बार हम क्या कर रहे हैं, ज़ीरो आने के बाद जो आंसर आता है उसको हम दोबारा और डिवाइड कर देते हैं। देखिए टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, तो वन टू वन यहाँ पे भी आता फॉर एग्जाम्पल देखिए फोर फोर हो गया, सो टू टू ज़ा फोर ज़ीरो, आपने टू उतारा, टू वन ज़ा टू, ठीक है। इसको ऐसे कर लीजिए, ज़ीरो हटा दीजिए, ये लीजिए ज़ीरो हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, जो भी मेरा ये आंसर आता है इसको मैं नया डिवाइड करता हूँ। अब देखिए इसको मैं नया डिवाइड करूँगा। अब डिवाइड के लिए हम यहाँ पे नंबर लगा देना, जब मुझे इसको डिवाइड करना है तो इसके लिए मुझे यहाँ नंबर लगाना होता है, ठीक है। अब देखिए अब ये नंबर किससे जाएगा, ये नंबर जाएगा इलेवन से। इलेवन वन ज़ा, देखिए इलेवन वन ज़ा इलेवन, इलेवन वन ज़ा इलेवन, ट्वेल्व था तो वन बचा, और अगला नंबर क्या है वन है, सो इलेवन हो गया, इलेवन वन ज़ा इलेवन, इस तरीके से हो गया। देखिए यहाँ पे भी करके देखिए कैसे करते हैं आप इसको, अगर डिवाइड करते हैं तो आप, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा इलेवन वाला जो है, अभी देखिए वन टू वन है, आप कहते हैं इलेवन वन ज़ा इलेवन, तो वन बचता, वन ऊपर से उतारते इलेवन हो गया, इलेवन वन ज़ा इलेवन, ज़ीरो हो गया, ठीक है। अब इसको दोबारा हम डिवाइड कर रहे हैं, फिर किस डिवाइड होगा, इलेवन है तो इलेवन से ही होगा, इलेवन वन ज़ा इलेवन वन ज़ा इलेवन, सॉल्व हो गया, वन तक लाना होता है बस, पूरा सॉल्व हो गया। अब इसको डिवाइड करोगे तो कैसे करोगे, वन से डिवाइड करोगे वन आएगा, फिर वन से करोगे वन आएगा, तो ऐसे चलता ही जाएगा, ठीक है। हमें उसमें पढ़ना नहीं है, वन आ गया बस, आपका प्राइम फैक्टराइजेशन हो गया पूरा, ठीक है। अच्छा अब देखिए, अब अब जैसे जिन बच्चों को नहीं मालूम मैं उनको बता देता हूँ कि आपको इस चैप्टर को समझने के लिए, अगर इस चैप्टर को ईजी बनाने के लिए, एक तो आपको टेबल्स अच्छे से आने चाहिए, दूसरा अगर आप, और दूसरे आपको SQUARES आने चाहिए। जैसे for example two multiply two, three multiply three, four multiply four, five multiply five, है ना, eleven multiply eleven, twelve multiply twelve, thirteen multiply thirteen, समझ रहे हो। इस तरीके से आपको ट्वेंटी में कम से कम ट्वेंटी तक तो ये याद कर लो, एक जगह लिख लो पेपर में, ट्वेंटी तक आप याद कर लो, है ना। क्या होता है, फोर होता है, नाइन होता है, सिक्सटीन होता है, ट्वेंटी फाइव, इलेवन इलेवन ज़ा वन ट्वेंटी वन, ट्वेल्व ट्वेल्व ज़ा वन फोर्टी फोर, थर्टीन थर्टीन ज़ा वन सिक्सटी नाइन, इस तरीके से। तो जब आपको ये याद हो जाएगा ना तो आपको ईजिली पता चल जाएगा मुझे किससे डिवाइड करना है। देखिए यहाँ पे वन टू वन आया, अगर आपको ये याद होगा तो आप ईजिली कर दोगे, अरे वन टू वन है तो इलेवन के टेबल में आता है, इलेवन इलेवन ज़ा वन टू वन। अदरवाइज़ आप सर्च करते रहोगे, आप ढूंढते रहोगे किससे कटेगा किससे कटेगा, और आप बार बार नंबरों से ट्राई करोगे, इससे क्या होगा, आपका टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप इसको याद कर लेंगे टू से ट्वेंटी तक, ठीक है जी। आप देखिए इसने बोला था बाय यूजिंग प्राइम फैक्टराइजेशन, ठीक है, हमें चेक करना था कि ये वन नाइन थ्री सिक्स एक परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपने क्या करा, प्राइम फैक्टराइजेशन करा, मैंने बिल्कुल बेसिक तरीके से आपको सिखा दिया डिवाइड करके। अब अगले पार्ट्स में जब मैं अगले पार्ट्स करूँगा तो उसमें मैं ये डिवाइड वाला नहीं करूँगा, मैं सिर्फ ये वाला पार्ट करूँगा, ठीक है। तो डिवाइड वाला पार्ट मैं बार बार नहीं करूँगा, वो मैंने पहले, अ, पार्ट में समझाने के लिए आपको बता दिया क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के फर्स्ट पार्ट में। अब देखिए, अब इसके जो फैक्टर्स आए ना, जैसे for example one, one nine three six, इसके जो फैक्टर्स आए हैं वो आप लिख लीजिए यहाँ, इस ये जो आप सॉल्व करेंगे इसके नीचे लिख लो, साइड में लिख लो, कहीं पे भी लिख लो। देखिए एक दो दो तीन चार, चार बार तो दो है, एक दो तीन चार, और फिर क्या दो बार इलेवन है। आपको ऐसे लिख लेने हैं। One nine, one nine three six के बराबर क्या है ये, इस पूरे अगर आप इस सबको मल्टीप्लाई करोगे ना, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, है ना, और इस पूरे को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो वापस से आंसर क्या आएगा, वन नाइन थ्री सिक्स आएगा, ठीक है। इन ये चार बार दो और दो बार ग्यारह, इन सबको अगर आपने मल्टीप्लाई किया आपस में तो वापस से three one nine three six आएगा, ठीक है। जब ये आपका आ गया ना, फिर देखो आपको क्या करना है, टू टू के पेयर बनाने हैं। देखो two two pair, two two का पेयर इन द सेंस कि मतलब दो दो का जोड़ा बनाना है, नंबर कोई भी हो, नंबर चाहे दो हो चाहे तीन हो चाहे चार हो, आपका दो दो का जोड़ा बनाना है, पेयर बनाना है बेसिकली। देखो ये दो दो का पेयर बन गया, जोड़ा बन गया, ये जोड़ा बन गया, ग्यारह ग्यारह ये जोड़ा बन गया। ऐसे आपको लाइन मार्क करके आनी है। अगर आपने सब जो भी नंबर्स आपके आए हैं यहाँ पे सबका आपने जोड़ा बना दिया तो ये हमारा परफेक्ट स्क्वायर है। आप जोड़ा नहीं बना पाए तो ये हमारा परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। देखिए इस क्वेश्चन में सबका जोड़ा बन गया, ये, ये जोड़ा, ये जोड़ा, ये जोड़ा। मान लो यहाँ पे एक और होता दो होता तो देखो दो का जोड़ा नहीं बन पाया, इसका जोड़ा मैं किसके साथ बनाऊंगा, ठीक है। और एक नंबर का जोड़ा उसी नंबर के साथ बनेगा, ऐसा नहीं होगा कभी जहाँ पे दो यहाँ पे तीन है तो आपने काम करा अच्छा इन दोनों का भी जोड़ा बना देता हूँ, ऐसे जोड़ा नहीं बनेगा। जोड़ा कैसे बनेगा, सेम नंबरों का जोड़ा बन, जोड़ा बनेगा, सेम नंबर का पेयर बनेगा, ठीक है। तो अगर यहाँ पे ये भी होता ना टू एंड थ्री तो भी जोड़ा नहीं बनता, यहाँ पे अगर एक एक्स्ट्रा टू भी होता तो भी जोड़ा नहीं बनता ऐसे, या फिर यहाँ पे ग्यारह होता तो भी ये रह जाता। तो आप देखिए कैसे लिखेंगे, सबका जोड़ा बन गया तो आप लिखोगे, इसके बाद आप लिखोगे since no number is left over, ये लिखोगे since no number is left over, ठीक है। देखिए आपकी बुक में ना, मैं आपको बता दूं, आपकी बुक में अगर आप एग्जांपल्स देखोगे तो एग्जाम्पल में ना काफ़ी लंबी लाइन दी हुई है। क्या दिया हुआ है, clearly the prime factors of number for example four one six one six can be grouped into pairs of equal factors and no factor is left over. तो इस तरीके से आपको क्या करना है, आपकी बुक में इसमें दिया हुआ है नो फैक्टर, तो ये काफ़ी बड़ा है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको ये वाला यूज़ नहीं करना क्योंकि काफ़ी बड़ा है। अगर आप यूज़ करना चाहो, कोई बच्चा लिखना चाहता है अच्छी बात है, मैं उसको मना तो नहीं करूँगा, लेकिन अगर आपको शॉर्ट में चाहिए कि यार कुछ शॉर्ट सा मिल जाए, तो जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, बस आपको आप वो लिखोगे तो भी आपका काम बन जाएगा, ठीक है। क्या लिखोगे, no number is left over, ठीक है, no number is left over, या फिर आप लिख सकते हो नंबर की आप फैक्टर लिख सकते हो, क्योंकि ये सारे इसके फैक्टर हैं, नो फैक्टर, ठीक है, ये सारे क्या हैं, इसके फैक्टर हैं, ये सारे इसके फैक्टर हैं, नो फैक्टर, ठीक है, ये फैक्टर है, मतलब ये स-, ये जो नंबर्स हैं इसके फैक्टर हैं, इसका मतलब कि इन नंबरों से ये डिवाइड हुआ है, ठीक है, बेसिकली ये इसके फैक्टर्स हैं। Since no factor is left over, कोई भी फैक्टर बचा नहीं है, देखो ये फैक्टर है, जोड़ा जोड़ा जोड़ा, since no factor is left over hence one nine three six is a perfect square. ये आपको लिख के आ जाना है, आपको पूरे नंबर मिलेंगे, कोई आपका नंबर नहीं काटेगा, बस आपको एक स्टेटमेंट लिखनी है, since no factor is left over. और ये जो मैंने लाइन बनाई है अंडरलाइन, ये भी आपको करके आना है, ये इंडिकेट कर रहा है कि आपने जोड़ा बनाया है। अगर आप ये नहीं लिखोगे ना तो आपको ज़्यादा लिखना पड़े, अगर आप ये नहीं बनाओगे, ठीक है, तो हो सकता है कि आपको थोड़ा और ज़्यादा लिखना पड़े, टीचर आपका नंबर काट लिया, कुछ भी हो, मगर बनाकर आते हो आप तो एकदम प्रेजेंटेबल लगेगा, बंदा देख कर ही समझ जाएगा कि हाँ since no factor is left over hence जो भी नंबर है इज़ अ परफेक्ट स्क्वायर। ये लाइन आप याद कर लीजिए, इस लाइन को हम, इस लाइन को हम इस क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हर जगह हम यूज़ करेंगे, ठीक है। Since no factor is left over, जिसमें फैक्टर बच जाएगा उसमें लिखेंगे since one factor is left over hence जो भी नंबर होगा is not a perfect square, ठीक है। चलिए सेकंड पार्ट देखिए इसका, सेकंड में क्या बोला इसने, सेकंड में इसने बोला one two nine six, one two nine six. तो हमें इसके क्या करना है, इसके हमें फैक्टर करने हैं, तो पहले मैं लिख लेता हूँ वन टू नाइन सिक्स। देखिए मुझे इसके फैक्टर करने हैं ना, तो मैं आखिरी में सिक्स है, अगर ज़ीरो होगा, टू होगा, फोर होगा, सिक्स होगा, एट होगा, अगर नंबर के आखिरी में इनमें से कोई भी एक डिजिट है, ठीक है, तो मैं टू से करूँगा, तो टू से डिवाइड करते हैं इसको, ठीक है। टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, अब ये नाइन है तो टू फोर ज़ा एट, तो वन बच गया और आखिरी में कितना है सिक्स, तो हो गया सिक्सटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के फर्स्ट पार्ट पे मैंने पूरा डिटेल में आपको समझाया है बेसिक से डिवाइड करके कि कैसे करते हैं, ठीक है। इसमें अब मैं डिवाइड करके नहीं दिखाऊंगा। अगर कोई बच्चा मेरा ये वाला क्वेश्चन देख रहा है, उसने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा, तो उससे रिक्वेस्ट है कि पहले वो फर्स्ट पार्ट देखे, उसको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। और अगर आपको प्राइम फैक्टराइजेशन आता है तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं यहाँ से। देखिए जी, अब आखिरी में एट है तो टू से करूँगा मैं, टू थ्री टू थ्री ज़ा सिक्स, टू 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 ज़ा फोर, टू टू फोर ज़ा एट, आखिरी में फोर है, दोबारा टू से। अब देखिए थ्री है, सो टू वन ज़ा, क्योंकि थ्री थ्री आता नहीं है और थ्री से बड़ा फोर है तो फोर उससे बड़ा हो जाएगा, छोटे पे जाना है टू पे, टू वन ज़ा टू, तो वन बच गया थ्री का, अगला नंबर क्या है टू, तो ये हो गया ट्वेल्व, सो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, अब अगला नंबर क्या है फोर, सो टू टू ज़ा फोर, अब दोबारा टू से करूँगा। अब देखिए हमारा पहला पहला नंबर क्या है वन है, ठीक है। अब ये वन तो जाएगा नहीं तो दोनों नंबर को एक साथ ले लेंगे तो सिक्सटीन हो गया, तो टू एट ज़ा टू एट ज़ा सिक्सटीन, यहाँ पे क्या है वन है, सो टू वन ज़ा टू। अब देखिए अब ये नंबर है ना, अब ये नंबर किससे जाएगा, फॉर एग्जांपल टू से तो आपको पता चल गया, जब कोई नंबर हो आपको लग रहा है यार टू से तो जाएगा नहीं है क्योंकि आखिरी में वन है और टू से तो तभी जाएगा जब जीरो हो, टू हो, फोर हो, सिक्स हो, एट हो, तो किससे जाएगा, तो देखिए थ्री से चेक करेंगे। थ्री से कैसे चेक करते हैं, जो भी नंबर होगा, मान लीजिए एट्टी वन है, तो आप क्या करेंगे इस नंबर को प्लस कर दो। कैसे प्लस करोगे, एट प्लस वन कितना हो गया, नाइन हो गया। एट प्लस वन आपने क्या करा, नाइन हो गया। तो नंबर को, जो भी नंबर होगा उसको आप प्लस कर लेना। प्लस करने के बाद अगर एक ऐसा नंबर आता है जो नंबर थ्री के टेबल में आता है तो ये हमारा थ्री से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे नाइन आ गया यहाँ पे, तो एट्टी वन है ना ये, तो आप यहाँ पे थ्री लिखोगे, थ्री लिखा आपने। अब देखिए थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया, सो टू बची है हमारा, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो टू बची है। अगला नंबर क्या है वन, सो क्या इतना हो गया वन हो गया। अब ये टू है तो ये तो आप इजीली पता लगा लोगे, थ्री के टेबल में आता है। और अगर आपको ईजिली पता नहीं चलता तो इसको भी ट्राई करके देख लो, रूल इसमें भी लगेगा। देखो two plus one equals to three, three three के टेबल में आता है, ट्वेंटी वन भी वैसे थ्री के टेबल में आता है, जिसको टेबल आता है उसको पता होगा। लेकिन मैं बता रहा हूँ कि अगर फॉर एग्जाम्पल कोई बड़ा नंबर आ गया तो मैं कैसे पता लगाना है, तो मैं इस तरीके से पता लगाना है। अब देखिए टू सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, अब थ्री से करूँगा इसको ज़रा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, अब थ्री से करूँगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, अब थ्री से करूँगा, थ्री वन ज़ा थ्री, <clears throat> ठीक है, ये हो गया। अब वापस से मैं क्या करूँगा, देखिए अब ये हमारा है वन टू नाइन सिक्स, इसके फैक्टर मैं यहाँ पे लिख लूँगा एक दो तीन चार, चार बार आया दो, एक दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, थ्री आया मेरा चार बार, एक, दो, तीन, चार। अब देखिए इन दो का जोड़ा बना, इन दो का जोड़ा, ये पेयर, ये पेयर, तो कोई भी नंबर हमारा नहीं बचा। दोबारा लिखेंगे, since no factor is left over, hence one two nine six is a perfect square. ठीक है, ये हमारा सॉल्व हो गया। चलिए इसका करेंगे अब हम थर्ड पार्ट। ये थर्ड में क्या है, three six four five, three six four five. देखिए नंबर ये ना आखिरी में देखिए कि पाँच, अगर आखिरी में ज़ीरो हो या पाँच हो तो वो नंबर हमारा डिवाइड होगा पाँच से। हाँ, अगर आखिरी में ज़ीरो हो तो नंबर टू से भी डिवाइड हो सकता है, ठीक है, और पाँच से भी डिवाइड हो सकता है। ये पॉसिबल है कि सेम नंबर टू से भी डिवाइड हो जाए और थ्री से भी डिवाइड हो जाए, टू से भी हो जाए, फाइव से भी हो जाए, पॉसिबल है ना कि एक नंबर एक से ज़्यादा नंबरों से डिवाइड हो जाए। तो अगर एक नंबर एक से ज़्यादा नंबरों से डिवाइड होता है, ठीक है, तो जब भी आप प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे ना तो आप प्रेफर करना कि आप छोटा नंबर चुनें, ठीक है, आप छोटा नंबर चुनना, ठीक है, और बड़ा नंबर चुनते कोई गलती नहीं है अगर आप उसमें एकदम मतलब you know perfect, for example दोनों नंबर ऐसे होने चाहिए जैसे फॉर एग्जांपल एक सेम नंबर है, सेम नंबर टू से भी कट रहा है और सेम नंबर फोर से भी कट रहा है, है ना, तो आपको टू लेना है, फोर नहीं लेना, आपको टू लेना है, ठीक है, क्योंकि आपको ऐसा फैक्टर लेना है उसका जो और डिवाइड ना हो सके। फोर को तो आप और डिवाइड कर सकते हो, टू और टू में डिवाइड कर सकते हो, है ना, तो आपको ऐसा नंबर लेना है। लेकिन जब ऐसे नंबरों से मतलब डिवाइड हो कि टू से भी डिवाइड हो रहा है और फोर फाइव से भी डिवाइड हो रहा है, तो दोनों में से आप कोई सा भी नंबर चुन सकते हो, या तो टू ले सकते हो क्योंकि टू और तो छोटा होगा नहीं, ठीक है, फाइव है, फाइव फाइव रहेगा। सेम नंबर जो है for for example, just an example, दो नंबर से डिवाइड हो रहा है, थ्री से और नाइन से, तो आपको इन, अगर एक नंबर दोनों दोनों डिजिट इससे डिवाइड हो रहा है, थ्री से डिवाइड हो रहा है, नाइन से भी डिवाइड हो रहा है, तो आपको थ्री चुनना है, क्योंकि नाइन को तो आप दोबारा, नाइन को तो आप दोबारा और छोटा कर सकते हो ऐसे, तो आपको ऐसा नंबर, इसलिए इसलिए ये समझाया जाता है बच्चों को कि आप छोटा नंबर चुना करो ताकि बच्चों, बच्चे जो है कोई गलती ना करें। लेकिन ऐसे केसेस में जिसमें नंबर, चाहे आप टू भी चुन सकते हो, आप बड़ा नंबर भी चुन सकते हो, क्योंकि इन नंबरों को आप और छोटा नहीं कर सकते, तो ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो ये आखिरी में क्या है इसमें, आखिरी में इसमें फाइव है, तो आखिरी में फाइव है तो मैं किससे डिवाइड करूँगा, तो मैं इसको फाइव से डिवाइड करूँगा, ठीक है, मैंने आपको बताया, ठीक है। देखिए थ्री सिक्स फोर फाइव, फाइव से डिवाइड करेंगे, थर्टी सिक्स है तो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव होता है तो वन बच गया, अगला नंबर क्या है फोर, फोर्टीन, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होता है, फिफ्टीन बड़ा है तो फाइव टू ज़ा टेन, तो इसमें से क्या बचा, इसमें से फोर बच गया, अगला नंबर क्या है फाइव है, कितना हो गया फोर्टी फाइव हो गया, तो फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव हो गया। अब देखिए ये नंबर आ गया मेरा, टू से तो कटेगा नहीं, थ्री से ट्राई करो, नौ और दो कितने होते हैं ग्यारह, ग्यारह और सात देखिए सेवन टू नाइन, थ्री से पता लगाने के लिए क्या करते हैं डिवाइड प्लस करते हैं, seven plus two plus nine, जितने भी जितनी भी डिजिट होती है नंबर में सबको प्लस कर दो, कितना आ गया देखो नाइन और टू इलेवन, इलेवन और सेवन एटीन। आप अब ये जो नंबर है ये नंबर थ्री के टेबल में आता है, तो ये नंबर ये पूरा का पूरा सेवन टू नाइन मेरा थ्री से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो अगर मान लीजिए इस अगर यहाँ पे कोई नंबर आता है तो इसको भी आप प्लस करके देख सकते हो, तो कितना हो गया one plus eight equals to nine, देखो है ना। देखिए यहाँ पे तो आपको पता चल गया एटीन था कि भाई थ्री के टेबल में आता है। कुछ केसेस में ऐसा होगा कि यहाँ पे बहुत बड़ा नंबर आ जाएगा, फॉर एग्जांपल यहाँ पे सेवेंटी टू आ गया, अब आपको सब आपने नंबर आप कोई नंबर यहाँ पे दिया हुआ था, आपने प्लस किया सेवेंटी टू आ गया, ठीक है। तो अब आप कर रहे हैं सेवेंटी टू आता है नहीं आता, तो इसको भी प्लस करके देख लो, seven plus two equals to nine आता है, ठीक है जी। ऐसे हम आप कर सकते हो। चलिए तो थ्री से इसको डिवाइड करेंगे, देखिए थ्री टू ज़ा सिक्स, तो वन बचा, अगला नंबर क्या है टू, तो ट्वेल्व बन गया। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन, अभी टू फोर थ्री है, करके देखो two plus four plus three, six और थ्री नाइन जाएगा थ्री से। थ्री एट ज़ा थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर और थ्री वन ज़ा थ्री, अब देखो एट्टी वन है, करके देखो नाइन आ रहा है, थ्री से डिवाइड हो जाएगा। थ्री टू ज़ा सिक्स, तो बचा हमारा टू वन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, अब ये तो आपको पता ही है, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, हमें वन तक जाना होता है तो वन तक हमारा आ गया, ठीक है। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, उसके बाद हम वही लिख देंगे भाई। अब जो थ्री सिक्स फाइव है, थ्री सिक्स फोर फाइव, देखिए पाँच एक ही बार है तो एक बार लिख दिया, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है जी। अब देखिए ये पेयर बना, ये पेयर बना, ये बन गया, जोड़ा बन गया सबका। हमारा एक नंबर, अगर आप ध्यान दोगे हमारा एक नंबर रह गया इसमें, क्या नंबर है फाइव। तो मैंने आपको सिखाया था कि जब सबका जोड़ा बन जाता है तो वो हमारा क्या होता है, परफेक्ट स्क्वायर होता है। लेकिन अगर कुछ रह जाता है उसमें, है ना, तो हमारा वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता। तो लिखेंगे कैसे, हम लिखेंगे since One factor is left over, hence three six four five is not a perfect square. क्या लिखा आपने? Since one factor is left over, five जो है अकेला रह गया बेचारा, उसका जोड़ा नहीं बना, तो वन फैक्टर की जगह आप लिख भी सकते हो since five is left over hence three six four five is not a perfect square, या फिर since no factor is left over, या तो नो फैक्टर लिख दो या जो नंबर बचा है वो नंबर डाल दो, since three is left over, five is left over, six is left over, इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अब करेंगे हम इसका फोर्थ पार्ट, ठीक है जी। चलिए फोर्थ पार्ट में क्या है, six seven one zero, six seven one zero, ठीक है जी। तो सिक्स सेवन वन जीरो के मैं क्या ले लूँगा, फैक्टर ले लूँगा जल्दी से। आखिरी में क्या है ज़ीरो, थ्री में क्या है ज़ीरो। जब आखिरी में ज़ीरो होता है तो उसको मैं टू से भी डिवाइड कर सकता हूँ और उसको मैं फाइव से भी डिवाइड कर सकता हूँ। तो इन दोनों में से आप कोई भी एक नंबर चुन सकते हो, टू भी चुन सकते हो, फाइव भी चुन सकते हो, ठीक है। और तो एक काम करता हूँ, मैं फाइव चुन लेता हूँ, ठीक है, मैंने फाइव चुन लिया, आप टू भी चुन सकते हो, ठीक है। जब सेम नंबर दो नंबरों, दो मतलब दो नंबरों से डिवाइड हो जाए, ठीक है, तो आप दोनों में से कोई सा भी एक नंबर चुन सकते हो। हाँ, अगर ऐसा हो टू हो, फोर हो, टू हो, एट हो, थ्री हो, सिक्स हो, ठीक है जी, या फिर फॉर एग्जांपल थ्री सिक्स हो गया, या फिर मान लीजिए थ्री हो गया, नाइन हो गया, ठीक है। जब ऐसे हो तो आपको इसमें ये छोटे वाले नंबर चुनने हैं, ये नंबर नहीं चुनने, क्योंकि इन नंबर को आप दोबारा और आगे सॉल्व कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल टू मल्टीप्लाई टू हो गया ये, इसको क्या बोल सकते हो आप, एट है ना ये, देखो two multiply two multiply two ऐसे कर सकते हो इसको, या इसको आप फोर मल्टीप्लाई टू कर सकते हो, ठीक है। इसको क्या सकते हो आप, टू मल्टीप्लाई थ्री कर सकते हो, ठीक है। इसको क्या कर सकते हो आप, थ्री मल्टीप्लाई थ्री कर सकते हो। ये जो नंबर है इनके आप फैक्टर नहीं कर सकते, फैक्टर इन द सेंस कि इसको आप टू ही लिखोगे, मल्टीप्लाई करोगे तो वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। देखो थ्री को आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इस केस में क्या है, जब आपको वन सिर्फ वन से मल्टीप्लाई करना पड़ता है वो नंबर लाने के लिए, तब आप वो नंबर चुन सकते हो। देखो टू है तो टू मल्टीप्लाई वन फाइव है, तो फाइव फाइव मल्टीप्लाई वन से ही आएगा, इसके अलावा नहीं आ सकता। हम यहाँ पे मल्टीप्लाई की बात कर रहे हैं, तो मैं ये चुनूँ या ये चुनूँ, क्योंकि दोनों सेम केस लग रहे हैं। यहाँ पे अलग है, यहाँ पे देखो टू का ये आ रहा है, इसका ये आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे थ्री का देखो ये आ रहा है, इसका ये आ रहा है, तो मुझे ये वाला नंबर चुनना है क्योंकि इस नंबर के मैं और आगे फैक्टर कर सकता हूँ। तो जब हम नंबर के और आगे फैक्टर कर सकते हैं तो वो नंबर नहीं चुनते, हम वो नंबर चुनते हैं जिसके हम और आगे फैक्टर ना कर सके। टू का आगे फैक्टर नहीं होगा, टू का टू ही रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा वन हो जाएगा। फाइव का आगे फैक्टर नहीं होगा, ठीक है, फाइव ही रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा वन हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, उसके हिसाब से आपको चूज़ करना है। जब आपको मालूम है कि जो नंबर आपने यहाँ पे चूज़ किया है उसका आगे फैक्टर नहीं हो सकता, तब आप वो नंबर ले सकते हो। तो फाइव ले लिया आपने, चलिए तब बड़ा नंबर ले सकते हो।
ज़ीरो टू से भी डिवाइड होगा, फाइव से भी डिवाइड होगा, तो मैं फाइव ले रहा हूँ क्योंकि क्लासेस में सिखाया जाता है कि आपको छोटा नंबर लेना है हमेशा, मगर वो इसलिए बताते हैं कि ये पूरी की पूरी जो मैंने अभी आपको बताई है कैलकुलेशन करके कि आपको ये समझाना ना पड़े, इसलिए बोलते थे छोटा नंबर चुन लेना बस, ठीक है। लेकिन मैं आपको उसका रीज़न भी बताऊंगा कि क्यों बोलते हैं ऐसा, ठीक है। अब चलिए फाइव से, फाइव वन ज़ा फाइव, तो वन बच गया तो सेवनटीन हो गया। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन कर दिया ना, तो इसमें से अब क्या बच गया, टू बच गया। अगला नंबर क्या है, अगला नंबर वन है, सो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, वन बच गया तो टेन है, फाइव टू ज़ा टेन, ठीक है। अब आखिरी में टू है तो अब टू से कर लेते हैं, कोई डाउट ही नहीं है। टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो वन बच गया तो फोर्टीन हो गया। टू सेवन ज़ा फोर्टीन, अब ये टू है तो टू वन ज़ा टू, ठीक है जी। अब देखिए, अब ये नंबर मेरा टू से जाएगा नहीं, क्या थ्री से जाएगा, ट्राई कर लेते हैं। कितना हो गया, सिक्स और ये seven, seven seven fourteen, fourteen हो गया। तो ये तो थ्री के टेबल में आता नहीं है, वन प्लस फोर कर लो तो फाइव हो गया ना, ये आता है, तो थ्री के टेबल में तो आता नहीं है ये, तो ये नंबर हमारा थ्री से डिवाइड नहीं होगा। अच्छा अब देखिए आखिरी में क्या है, वन, तो ये मुझे समझ में आ गया, ये नंबर मेरा टू से, फोर से, सिक्स से, एट से, टेन से, ट्वेल्व, ऐसे नंबरों से डिवाइड नहीं होगा, मतलब कि इवन नंबर से डिवाइड नहीं होगा। अगर आखिरी में ऑड नंबर है तो वो इवन नंबर के टेबल में नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा, करके देख लेना। कोई सा भी इवन नंबर उठा लो, उस इवन नंबर के टेबल में ऑड नंबर नहीं आ सकता। इवन नंबर को आप किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करो, इवन नंबर ही आएगा। फॉर एग्जांपल कोई भी इवन नंबर बताओ, आपने कहा एट्टी टू, इसको आप किसी से भी मल्टीप्लाई कर लो, इसको आप देखो इवन नंबर से मल्टीप्लाई करोगे, टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन। अगर एट्टी टू को ही आप ऑड नंबर से मल्टीप्लाई करोगे, वन से मल्टीप्लाई करो तब भी एटी टू आएगा, ठीक है। थ्री से मल्टीप्लाई करो, थ्री टू ज़ा सिक्स, एंड में क्या रहा है सिक्स। तो ये आपको ध्यान रखना है कि अगर नंबर हमारा आखिरी में हमारा ऑड नंबर है तो वो इवन नंबर के टेबल में नहीं आ सकता। तो मुझे पता है कि टू के टेबल में नहीं आएगा, ठीक है, थ्री के टेबल में नहीं आएगा, मैं करके सकूँ, फोर के टेबल में नहीं आएगा, ये फाइव के टेबल में भी नहीं आएगा, क्योंकि फाइव के टेबल में कौन आता है, आखिरी में या तो ज़ीरो हो या फाइव हो, तब फाइव के टेबल में आता है। सिक्स के टेबल में नहीं आएगा क्योंकि सिक्स मेरा क्या है, सिक्स मेरा इवन नंबर है। क्या सेवन के टेबल में आएगा, सेवन मेरा ऑड नंबर है, तो ऑड नंबर के टेबल में ऑड नंबर आ सकता है, है ना, और ऑड नंबर के टेबल में हमारा इवन नंबर भी आ सकता है। फॉर एग्जांपल सिक्सटी वन, ये मेरा क्या है, ऑड नंबर, टू से मल्टीप्लाई करूँगा, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। सो ऑड नंबर में इवन नंबर आ सकता है, लेकिन इवन नंबर को अगर आप मल्टीप्लाई करते हो, फिर चाहे आप ऑड नंबर से मल्टीप्लाई करो तो आपका ऑड नंबर नहीं आएगा। तो मैं इसको अब सेवन से ट्राई करूँगा, देखिए सेवन से ट्राई करता हूँ, सिक्स सेवन वन सेवन, देखिए ये है पूरा, ठीक है, क्योंकि सिक्स तो जाएगा नहीं, दोनों लेंगे सिक्स सेवन, सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री होता है, कितना होता है सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, तो कितना बचा, सेवन में थ्री गए फोर बचा, इसको उतारा वन, फोर्टी वन आ गया। तो फोर्टी वन आता है मेरा, मेरा तो फोर्टी वन भी नहीं आता भाई, फोर्टी वन मेरा आता नहीं सेवन के टेबल में, तो ये सेवन से भी नहीं जाएगा, एट से जाएगा नहीं जाएगा, इवन नंबर है, नाइन से जाएगा, नाइन से कैसे चले, हाँ नाइन से देखो, नाइन से जाएगा नहीं जाएगा, नाइन मेरा ऑड नंबर है। जिस तरीके से आप थ्री के थ्री से थ्री के बारे में पता लगाते हो कि ये नंबर थ्री से डिवाइड होगा या नहीं होगा, उसी तरीके से नाइन से करना है। देखो सिक्स सेवन वन है, ठीक है, कितना आ गया, फोर्टीन आ गया, ठीक है, तो ये नंबर मेरा नाइन के टेबल में नहीं आता, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल एटी वन है तो आपको पता लगाना है थ्री से, तो आप क्या करोगे, eight plus one is equal to nine, अरे हाँ नाइन आ गया, ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा। अब इसी नंबर को मैं चेक कर रहा हूँ, देखो नाइन से जाएगा नहीं जाएगा, तो एट प्लस वन कितना हो गया नाइन, और ये नाइन नाइन के टेबल में आता है, तो एट्टी वन थ्री से भी डिवाइड हो सकता है, एट्टी वन नाइन से भी डिवाइड हो सकता है। लेकिन जब मैं प्राइम फैक्टराइजेशन में डिवाइड करता हूँ तो मैं क्या करता हूँ, मैं थ्री को चूज़ करता हूँ, नाइन को चूज़ नहीं कर सकता, क्योंकि नाइन के आगे फैक्टर हो सकते हैं, थ्री मल्टीप्लाई थ्री हो सकता है, लेकिन थ्री कैसा रहेगा, थ्री थ्री मल्टीप्लाई वन ही रहेगा, ठीक है, और वन से हम कंसिडर नहीं करते, बस थ्री को मैं आगे फैक्टर नहीं कर सकता। तो एट्टी वन को इसलिए हम थ्री से डिवाइड करते हैं, नाइन से डिवाइड नहीं करते। अगर आप नाइन से डिवाइड कर दोगे इसमें तो आपका प्राइम फैक्टराइजेशन गलत हो जाएगा, ठीक है। प्राइम फैक्टराइजेशन में ऐसे नंबर से डिवाइड करना होता है जो नंबर आगे और उसके फैक्टर ना हो सके, ठीक है। अब देखिए जी, तो मेरा ये मुझे पता चल गया भाई ये अब तो क्या मसला हो गया, अब तो मसला ये हो गया कि ये नाइन से भी नहीं जा रहा। अब देखिए टेन से नहीं जाएगा, इलेवन से ट्राई करते हैं, इलेवन से सिक्स सेवन, क्योंकि इलेवन मेरा ऑड नंबर है, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, कितना बच गया वन, उतारा वन, अरे वाह इलेवन वन ज़ा इलेवन, अरे वाह ठीक है जी, इलेवन इलेवन सिक्स ज़ा सिक्सटी सिक्स, तो वन बच गया, सो वन बच गया और वन पहले से इलेवन गया, इलेवन वन ज़ा इलेवन, मज़ा आ गया जी। अब देखिए सिक्सटी वन है, ठीक है, तो अगेन हमारा क्या है ये, ये हमारा है ऑड नंबर, सो हमारा थ्री से जाएगा, ट्राई करते हैं, सिक्सटी वन ना, तो सिक्सटी वन को six plus one equal to seven नहीं जाएगा, सेवन के टेबल में आता नहीं है, एट से जा नहीं सकता क्योंकि इवन नंबर है, नाइन से जाएगा नहीं क्योंकि प्लस करके सेवन आ रहा है, ठीक है, टेन से इलेवन से ट्वेल्व से आप करके देखना, ठीक है, आप करना थर्टीन से ट्राई करो, आप ऑड नंबर चुनो कि चलो थर्टीन से मैं ट्राई करता हूँ, थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव हो जाता है, थर्टीन से भी नहीं जा रहा, फिफ्टीन से जाएगा, फिफ्टीन से जाएगा नहीं क्योंकि फिफ्टीन मतलब आखिरी में क्या है फाइव, ठीक है, सो फिफ्टीन के टेबल से तो वही जाएगा जो आखिरी में या तो ज़ीरो होगा या फाइव होगा, क्योंकि ये तो फाइव का वो है, है ना, तो फिफ्टीन से भी नहीं जाएगा, सिक्सटीन से जाएगा, सिक्सटीन तो हमारा और इवन नंबर है, सेवनटीन से जाएगा, सेवनटीन से ट्राई कर लेते हैं एक बार, सेवनटीन फोर ज़ा सिक्सटी एट, सेवनटीन से जाएगा, एटीन से, चलो नाइनटीन से ट्राई कर लेते हैं एक बार, नाइनटीन फोर ज़ा सेवेंटी सिक्स हो गया, चलो थ्री से ट्राई करते हैं, सेवन आ गया, थ्री नाइन सेवन है ना, तो ये भी नहीं जाएगा। तो ये किससे जाएगा? ऐसे ट्राई करते करते आपको समझ में नहीं आ रहा, तो ये पता किससे जाएगा, ये सिक्सटी वन से ही जाएगा, सिक्सटी वन वन ज़ा सिक्सटी वन। ऐसे भी है कि बहुत बड़ा नंबर आ जाए, वो किसी डिवाइड ही ना हो रहा हो, डिवाइड ना हो रहा हो तो आप उसी नंबर से उसको डिवाइड कर देना, ठीक है। अब इसके फैक्टर लिख लेते हैं हम यहाँ पे, देखिए सिक्स सेवन वन ज़ीरो के क्या फैक्टर है हमारा, हमारा है फाइव, हमारा है टू, हमारा है इलेवन, हमारा है सिक्सटी वन, है ना। तो इसमें क्या हो गया, इसमें तो हमारा एक भी फैक्टर नहीं बना, एक भी नहीं बना, एक भी नहीं बना ना, हाँ एक भी नहीं बना। तो हम क्या लिख देंगे, हम यहाँ पे लिख देंगे, यहाँ पे हमें सोचना पड़ेगा, हमें क्या लिखना पड़ेगा। जब हमारा एक नंबर बचता था हम लिख देते, हम क्या लिखते थे, since one number is left over hence it is not a perfect square. तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, हम यहाँ पे लिख देंगे सिंस, यहाँ पे आप क्या लिखोगे, यहाँ पे लिखना since no pair is formed, since no pair is formed, ठीक है, since no pair is formed, या आप लिख सकते हो since no pair is formed and all factors are left over, hence six seven one zero is not a perfect square. ठीक है जी, आपने क्या लिख दिया, नो पेयर इज फॉर्म्ड, कोई भी पेयर फॉर्म नहीं हुआ, and all factors are left over, सारे सारे जो फैक्टर है लेफ्ट ओवर हो गए, मतलब कुछ हुआ ही नहीं। तो यहाँ हम क्या लिख देंगे, it is not a perfect square. या सिंपली आप ये भी लिख सकते हो since no factor is formed, फिर सिंस ठीक है, इसकी जगह आप, आप देखिए यहाँ पे आप क्या लिखोगे, आप सिंपल लिखोगे सिंस, जब एक नंबर बचता था आपका तो लिख देते थे, आप क्या लिखते थे, since, uh, one number is left over, ठीक है, इस तरीके से आप लिख दिया करते थे या उसका नाम डाल दिया करते थे। या अगर आपका एक नंबर रहता है तो आप ये भी लिख सकते हो since, uh, prime factor five is not, जैसे फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए कहीं पे ये है, कहीं पे है two multiply two multiply three, तो ये हो गया, ये रह गया, तो आप लिख सकते हो since, uh, three is not in pair या फिर थ्री इज लेफ्ट ओवर, दोनों में से आप कुछ भी चुन सकते हो। इसमें तो बहुत सारे नंबर हैं भाई, तो इसमें क्या लिखेंगे आप, लिखना simple since factors are not in pair hence six seven one zero is not a perfect square. ठीक है जी, यहाँ पे आप ये लिख देना since factors are not in pair hence six seven one zero is not a perfect square. चलिए रब करते हैं। अगला देखिए फिफ्थ पार्ट इसका, उसमें क्या है हमारा फाइव नाइन टू नाइन। चलिए फाइव नाइन टू नाइन, सबसे पहले मैं इसको टू से डिवाइड कर नहीं सकता, मैं थ्री से ट्राई करूँगा। Five nine two nine, so five plus nine plus two plus nine, ठीक है, कितना हो गया फाइव और फाइव कितना हो गया हमारा नाइन और नाइन कितना होता है एटीन, एटीन और टू ट्वेंटी, ट्वेंटी और फाइव ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव तो मेरा आता नहीं है, ना ही मेरा टू प्लस फाइव करता तो सेवन, ना मेरा ये आता है। तो ये नंबर मुझे देखने के बाद समझ में आ गया कि ये नंबर मेरा थ्री से डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, अब ये नंबर है ना मेरा, अब मेरे को देखो ऑड नंबर चुनना है, तो मैं इसको अब मुझे सेवन से ट्राई कर लेता हूँ एक बार, क्या मेरा सेवन से जाएगा या नहीं जाएगा। सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन होता है, वो तो लिखूंगा मैं। सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है, तो मैंने किया तो थ्री बच गया, उतारा मैंने टू हो गया। सेवन फोर ज़ा कितना होता है ट्वेंटी एट होता है, कितना बच गया फोर बच गया, उतारा मैंने नाइन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन होता है, तो मेरा कट गया ये सेवन से। लिखिए यहाँ पे सेवन, कितना आएगा एट, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो थ्री बच गया, तो थ्री और टू कितना हो गया थर्टी टू हो गया। फिर सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो फोर बच गया, फोर और नाइन कितना हो गया फोर्टी सेवन, फोर्टी नाइन हो गया, सेवन सेवन ज़ा होता है फोर्टी नाइन। ठीक है, अब मैं एट इसको भी दोबारा ट्राई करके देख लूँगा सेवन से ही, क्योंकि सेवन से डिवाइड हुआ ना, तो अगली बार मैं सेवन से ही ट्राई करूँगा। थोड़ा ट्राई किया करो ऐसे, जैसे पहली बार सेवन से डिवाइड हो गया तो अगली बार भी सेवन से ही ट्राई करो, हो सकता है कि उसी के पेयर चल रहे हों। सेवन वन ज़ा सेवन, तो वन बच गया, फोर उतारा तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन हो गया, तो ज़ीरो आ गया, तो सेवन उतारा, सेवन वन ज़ा सेवन हो गया, तो हमारा सेवन से ही जा रहा है ये।
सेवन वन ज़ा सेवन, तो वन बच गया फोर्टीन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और सेवन वन ज़ा सेवन। अब ये तो आपको पता ही है, वन टू वन तो इलेवन से जाता है, मैंने सिखाया था, इलेवन वन ज़ा इलेवन, वन बच गया तो अगला वन है इलेवन, इलेवन वन ज़ा इलेवन और इलेवन वन ज़ा इलेवन, वन तक हम पहुंच गए, हमारा ये सॉल्व हो गया। ठीक है, आप क्या लिखोगे, आप, आप सिंपली आप लिख दोगे कि हमारा नंबर क्या था, फाइव नाइन टू नाइन, ये हमारा नंबर था ना, थोड़ा उसके ऊपर लिख लेता हूँ, क्या था हमारा फाइव नाइन टू नाइन। इसके फैक्टर क्या हैं, सेवन सेवन इलेवन इलेवन, ये आ गया, पेयर बन गया। Since no factor is left over, या इसकी जगह आप ये भी लिख सकते हो, since all factors are in pair, दोनों में से कुछ भी चुन सकते हो। Hence five nine two nine is a perfect square. Solve हो गया मेरा। ठीक है जी। सिक्स में क्या हमारा फोर फाइव ज़ीरो फाइव सिक्स। ठीक है जी, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। फोर फाइव ज़ीरो फाइव सिक्स, आखिरी में सिक्स है तो टू से डिवाइड करूँगा। देखिए टू टू ज़ा फोर, ठीक है, टू टू ज़ा फोर, पहले देखिए टू टू ज़ा ये वाला, टू टू ज़ा फोर ये वाला, वन बच गया तो अगला गया ज़ीरो, टेन हो गया। सो टू फाइव ज़ा टेन, ये भी मैंने सॉल्व कर दिया। अब इस पर नंबर आ गया मेरा टू टू ज़ा फोर, तो ये सॉल्व हो गया तो वन बच गया, सिक्स आ गया, टू एट ज़ा सिक्सटीन, पूरा सॉल्व हो गया। आप ऐसे हल्का हल्का नीचे मार्क लगा सकते हो पेंसिल से सॉल्व करने के लिए, पेन से भी लगा देना, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ताकि आपको पता रहे कि क्या चल रहा है। ठीक है, अब देखिए दोबारा टू से करूँगा, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो वन बच गया तो टू हो गया ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और टू फोर ज़ा एट, अभी भी फोर है तो टू से, जब तक एंड में ज़ीरो टू फोर सिक्स एट रहेगा मैं टू से डिवाइड कर सकता हूँ। ठीक है जी, अभी इलेवन है, वन तो जाएगा नहीं, इलेवन लेना पड़ेगा, एक साथ लेना पड़ेगा, दोनों नंबर एक साथ लेने पड़ेंगे। टू फाइव ज़ा टेन, तो वन बच गया, अगला नंबर क्या है टू, तो ट्वेल्व हो गया, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व ये वाला हो गया। अब सिक्स है, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, ये हो गया हमारा पूरा सॉल्व। अब टू से करिए, फाइव है, टू टू ज़ा फोर, वन कैरी सिक्सटीन हो गया, टू एट ज़ा सिक्सटीन, अब थ्री का नंबर आ गया, टू वन ज़ा टू, वन कैरी ट्वेल्व हो गया, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अब दोबारा टू से कीजिए, ये तो बहुत लंबा जा रहा है, टू वन ज़ा टू, एट है, सो टू फोर ज़ा एट। अब देखिए यहाँ पे कुछ बच्चे यहाँ पे गलती करते हैं, बच्चे पता क्या करेंगे, टू फोर ज़ा एट कर दिया, अब ये वन तो जाएगा नहीं तो दोनों एक साथ ले लेंगे सिक्सटीन, अब बोल देंगे क्या बोल देंगे, टू एट ज़ा सिक्सटीन, एट कर देंगे। ये रॉन्ग है, क्यों रॉन्ग है पहले बता दो, पहले बता दो आंसर क्या आएगा। इसका आंसर आएगा देखिए टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, अब वन टू के टेबल में नहीं आता तो अब हमें दो नंबर लेने पड़ रहे हैं एक साथ, तो पहले ज़ीरो लगाएंगे, अब लेंगे नंबर टू एट ज़ा सिक्सटीन। समझ में आया? इसको ध्यान से समझिए, आपको लगेगा ये क्या बकवास कर रहे हो। यहाँ पर देखिए जब ये वन वन टू सिक्स फोर था और जब आपने इसको टू से डिवाइड किया तो यहाँ पे भी आपने दो नंबर एक साथ लिए, मगर यहाँ पे आपने क्या किया, टू फाइव ज़ा टेन, then six, then three two, यहाँ पे आपने ज़ीरो को नहीं लगाया। तो देखिए पहले मैं आपको डिवाइड की तरफ लेके चलता हूँ, टू एट वन सिक्स, आप टू से डिवाइड किया, टू वन ज़ा टू, वन बचा, सॉरी ज़ीरो बचा, आप उतारते हो एट, उतारिए आपने एट, टू फोर ज़ा एट, अब आपने क्या करा, ये हमारा कि ज़ीरो बचा, अब आपने उतारा यहाँ से वन, आपने वन उतारा, अब ये वन नहीं जा रहा ना, तो आप क्या करते हो, आप ज़ीरो लगाते हो, फिर एक और नंबर उतारते हो सिक्सटीन, फिर आप बोलते हो टू एट ज़ा सिक्सटीन और भी आता है देखो one four zero eight, one four zero eight. तो यहाँ पे क्या मसला है, यहाँ पे मैंने क्यों नहीं लगाया, अब रूल समझिए। <clears throat> देखिए रूल हमारा ये है, अगर मैं किसी एक नंबर से डिवाइड करता हूँ, मान लीजिए मैं टू से डिवाइड करता हूँ, ठीक है, तो जब मैं टू से किसी नंबर को डिवाइड करता हूँ ना, तो मेरा रूल ये है कि ये नंबर इसमें टू है सिर्फ, ठीक है, मतलब ये वन डिजिट वाला नंबर है, वन डिजिट वाला है। तो जब मैं डिवाइड करूँगा ना, तो जैसे मान लीजिए टू एट वन सिक्स, तो मेरा रूल ये कहता है कि मैं एक एक नंबर लूँगा, मैं एक एक नंबर लूँगा, क्योंकि ये एक है तो मैं एक ही नंबर ले सकता हूँ, एक ही एक मतलब एक एक नंबर मुझे लेना है। अगर वो कैरी होके जाता है तो वो अलग मसला है, नॉर्मली मुझे एक ही नंबर लेना है। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे, यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैंने एक नंबर लिया, ये नंबर मैंने चुना है, अब मान लो यहाँ पे थ्री होता तो मैं एक ही, एक ही नंबर ले रहा हूँ, अब ये कैरी होके यहाँ पे गया ना एटीन बन गया, तो अब मैं इसमें ज़ीरो नहीं लगाऊंगा क्योंकि अब मैं यहाँ पे एट ले रहा हूँ, मतलब ये जो एट है मैं इसी नंबर को ले रहा हूँ, मगर ये नंबर बन गया मेरा एटीन। लेकिन, <clears throat> लेकिन क्योंकि कैरी तो मेरा पहले का आया है ना कैरी, जब आप एक, एक बारी में एक से ज़्यादा नंबर लेते हो और कोई कैरी नहीं आया, ठीक है, एक बारी में एक से ज़्यादा नंबर लेते हो तो हम क्या करते हैं, हम ज़ीरो लगाते हैं। अगर मैं ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो मेरा रूल क्या है, मेरा रूल ये है कि एक बारी में मैं दो दो नंबर लूँगा, एक बारी में मैं कितने नंबर लूँगा, एक बारी में मैं दो दो नंबर लूँगा। मान लीजिए मेरा है वन फोर फोर, इसको छोड़िए, मेरा है वन, अ, ज़ीरो है, फॉर एग्जांपल मेरा जो भी नंबर है, तो एक बारी में मैं एक ही नंबर ले सकता हूँ, ठीक है। कब, जब मेरा वन डिजिट वाला नंबर है। तो मेरा ये रूल आपको याद रखना पड़ेगा, इसलिए यहाँ पे ज़ीरो आया क्योंकि मैं वन है ना, तो इट इज़ लाइक मैं एक साथ, अब पहले आपका मैं एक साथ मैंने वन भी उतारा और मैंने सिक्स भी उतारा। जब मैं एक साथ, देखो एक बारी में हम एक ही नंबर उतार सकते हैं, आपको पता है, लेकिन जब मैं एक बारी में दो नंबर उतारूंगा तब मुझे ज़ीरो लगाना पड़ेगा। अब फिर मैंने तीन नंबर उतार लिया फॉर एग्जांपल, तो मुझे एक और ज़ीरो लगाना पड़ेगा। इस तरीके से होता है ना, आपको पता होगा डिवाइड जब आप करते हो, तो उसी तरीके से है ये हमारा।
अब आगे चलिए, टू से करिए, टू सेवन ज़ा फोर्टीन। अब देखिए मैंने एक बारी में दो नंबर लिए हैं, एक बारी में मैंने दो नंबर लिए, तो मैं चाहता तो यहाँ पे ज़ीरो लगा सकता था, लेकिन स्टार्टिंग में ज़ीरो लगाने का क्या बेनिफिट है, इसीलिए कोई यहाँ पे ज़ीरो लगाता भी नहीं है और समझाता भी नहीं है, ठीक है। लेकिन आप चाहो तो आप लगा सकते हो रूल के हिसाब से, लेकिन आंसर तो आपका सेम ही आएगा। तो अगर स्टार्टिंग में हम दो नंबर लेते हैं और यहाँ यहाँ पे हमारा एक नंबर वाला, मतलब एक नंबर वाली डिजिट से हम डिवाइड करते हैं और दो नंबर ले रहे हैं स्टार्टिंग में, तब ज़ीरो लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो अंडरस्टूड है, ठीक है। लेकिन ज़ीरो आता है रूल के हिसाब से। टू सेवन ज़ा फोर्टीन, अब ये ज़ीरो है तो ज़ीरो तो यहाँ पे भी ज़ीरो आ जाएगा। कैसे आ जाएगा सर, ये देखिए, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, ज़ीरो बचा, ज़ीरो उतारा तो यहाँ भी हम ज़ीरो लगा देते हैं, फिर हम यहाँ पे एट उतारते हैं, है ना। फिर हम क्या करते हैं, मतलब हम देखो रूल हमारा ये है, ज़ीरो आया हमने ज़ीरो उतारा, देखिए हमने ज़ीरो उतारा तो हम क्या करेंगे, टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ज़ीरो हो गया, तो हमने क्या उतारा, एट उतारा, अब टू फोर ज़ा एट, ये है असली रूल, ठीक है। लेकिन जब हम एक बारी में दो नंबर उतार लेते हैं और यहाँ पे एक ही नंबर है तो हमें एक ज़ीरो लगाना पड़ जाता है। तो टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, टू फोर ज़ा एट। अब देखिए टू से दोबारा, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन कैरी गया, अब ये हो गया टेन। अब ये दो नंबर नहीं मानूंगा मैं, मतलब ये है तो मेरे दो नंबर बेसिकली, लेकिन मैंने इस तरीके से उतारे नहीं है दो नंबर डिवाइड में। अगर आप इसको डिवाइड करके देखोगे तो आप उतार नहीं रहे दो नंबर। देखिए वन आया, आपने एक ही नंबर उतारा है, आपने एक साथ दो नंबर नहीं उतारे, आपने एक ही नंबर उतारा है। एक नंबर उतारने के साथ ही आपके दो नंबर बन गए। तो जब आप एक नंबर उतारते हैं और ऑटोमेटिकली दो नंबर बन जाते हैं, या फिर जब आप एक ही नंबर लेते हैं वो कैरी आने की वजह से दो नंबर बन जाते हैं, दो डिजिट वाले नंबर बन जाते हैं, तो ज़ीरो नहीं लगाते। ज़ीरो कब लगाते हैं, जब आप एक बारी में दो नंबर को उतारते हैं इस तरीके से, या एक बारी में दो नंबर को आप कंसिडर करते हैं विदाउट कैरी, तब हम बोलते हैं कि ज़ीरो लगेगा, क्योंकि यहाँ पे वन डिजिट वाला नंबर था। टू थ्री ज़ा सिक्स तो वन कैरी, टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, ठीक है जी। अब इसको दोबारा हम टू से डिवाइड करेंगे, टू वन ज़ा टू, तो वन कैरी तो फिफ्टीन हो गया, टू सेवन ज़ा fifteen, so one carry, two six ज़ा ट्वेल्व, ठीक है जी। ये तुम्हारा चलता जा रहा है, बहुत लंबा हो गया मेरा ये, है ना। <clears throat> तो मैं इसको थोड़ा यहाँ पे कर लेता हूँ क्योंकि मेरा बहुत लंबा हो गया। मेरा ये था ना वन सेवन सिक्स, तो मैं इसको आधा मैं यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ। अब टू एट ज़ा सिक्सटीन, देखिए ज़ीरो आना चाहिए था क्योंकि मैंने एक साथ दो नंबर लिए हैं, मगर मैं स्टार्टिंग में ज़ीरो लगा के क्या करूँगा, कोई बेनिफिट नहीं है। तो टू एट ज़ा सिक्सटीन, सो वन कैरी, सो टू एट ज़ा सिक्सटीन। अब देखिए एटी एट, कोई भी नंबर हो आपको पता होगा one one two two three three four four five five eight eight, तो हमारा वो इलेवन से डिवाइड होता है, आपको पता होगा, ठीक है, नाइन है ना। अब देखिए, अब ध्यान देना, एट्टी एट ये मेरा टू से भी डिवाइड हो सकता है क्योंकि आखिरी में एट है, ये मेरा इलेवन से भी डिवाइड हो सकता है। अब मैं क्या चुनूँ, छोटा नंबर चुनूँ या बड़ा नंबर चुनूँ। देखिए अगर उस नंबर के और फैक्टर नहीं हो सकते फॉर एग्जांपल टू के आप टू को आप क्या लिखोगे, आप टू को टू को किससे मल्टीप्लाई करोगे, टू ही आ जाए, वन से करना पड़ेगा तभी टू आएगा। इलेवन को इलेवन को भी आपको वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तभी इलेवन आएगा। तो दोनों केसेस में अगर आपने देखा होगा सेम जैसे बन रहा है, मतलब टू को मैं किसी से मल्टीप्लाई करूँगा कब कि टू आ जाए, वन से ही करूँगा। तो इस केस में मैं क्या करूँगा, इस केस में मैं दोनों में से कोई भी नंबर ले सकता हूँ। अब मेरे लिए कोई कंडीशन नहीं है कि मुझे टू लेना पड़ेगा। अगर यहाँ पे मान लो फॉर एग्जांपल ये नंबर मेरा फोर से भी डिवाइड हो रहा है, मेरा ये फोर से भी डिवाइड हो रहा है, अगर आप करके देखो फोर टू ज़ा एट, फोर टू ज़ा एट, ठीक है, फोर से भी डिवाइड हो रहा है, मैं फोर नहीं ले सकता क्योंकि फोर को तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ टू मल्टीप्लाई टू लिख सकता हूँ, मैं इसे यहाँ पे फोर नहीं ले सकता। ये नंबर मेरा एट से भी डिवाइड हो रहा है क्योंकि एट से अगर डायरेक्ट डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, इलेवन आएगा। देखिए एट का टेबल इलेवन बार पढ़ो, लेकिन मैं यहाँ पे एट भी नहीं ले सकता क्योंकि एट को तो अलग से खुद के फैक्टर है, फोर इंटू टू लिख सकता हूँ, two into two into two लिख सकता हूँ, इस तरीके से। समझ में आया? तो यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मुझे टू और इलेवन में से एक नंबर चुनना पड़ेगा। मान लीजिए कि मैं यहाँ पे टू चुन लेता हूँ, ठीक है, तो टू फोर ज़ा टू फोर ज़ा, इस तरीके से हो जाएगा। और अगर मैंने यहाँ पे इलेवन चुना, देखिए मैं तो आपको सब दिखाऊंगा, मैं यहाँ पे इलेवन चुन लेता हूँ, तो इलेवन एट ज़ा इलेवन एट ज़ा एट एट हो गया। अब मैं यहाँ पे टू से कर लूँगा, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा टू वन ज़ा। और यहाँ पे मान लीजिए मैं अगर यहाँ पे टू चुनता तो टू फोर ज़ा टू फोर ज़ा, फिर टू से करता, टू टू ज़ा टू टू ज़ा, फिर टू से करता, वन वन, फिर करता वन। तो एट्टी एट के बाद जब मैंने सॉल्व किया तो मेरे तीन बार तो दो आया, एक बार ग्यारह आया। तो देखो तीन बार दो आया, एक बार ग्यारह आया, सेम है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि ग्यारह नीचे आया ऊपर आया, क्योंकि सब इसी के फैक्टर है, तो ऊपर नीचे क्या है इससे फ़र्क नहीं पड़ता। बट यहाँ पे जो भी नंबर होंगे सारे नंबर ऐसे होने चाहिए, बट यहाँ पे जो भी नंबर होंगे सारे नंबर ऐसे होने चाहिए कि उसको आप आगे उसके फैक्टर नहीं कर सकते, ठीक है। अब ये मेरा सॉल्व हो गया, ठीक है। अब मैं क्या लिखूंगा, अब जैसे मान लीजिए मेरा ये था फोर फाइव ज़ीरो फाइव सिक्स, तो मैं इसके सारे फैक्टर लिख लूँगा। कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह बार तो मेरा क्या आ गया, बारह बार तो मेरा टू ही आ गया। सो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, और मेरा एक बार कितना आ गया, ग्यारह आ गया। अब देखिए सबके फैक्टर, सबका पेयर बन जाएगा, बस ग्यारह का पेयर नहीं बनेगा, सबका पेयर बन रहा है, ग्यारह का पेयर नहीं बना, तो हम लिख देंगे since eleven is not in pair, ऐसे लिख दो, या आपको, या फिर आप ही लिख दो since eleven is left over, ठीक है। या आप क्या लिख सकते हो, या आप ऐसे लिख दो और one factor is left over, इनमें से आप कोई भी चुन लेना, ठीक है। आपने लिख दिया, इसके बाद आप मैं यहाँ पे कर रहा हूँ hence four five zero five six is not a factor, ठीक है। उसके बाद आप ये लिख दोगे, हो गया सॉल्व आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं।